सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए पोहा बनाने की रेसिपी लाई हूँ। लाइक आप सभी ने अपने घर पे अपने अपने स्टाइल से बहुत टाइप्स के पोहे बनाकर खाए होंगे, पर प्लीज़ मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, एक बार मेरे स्टाइल से बनाकर ट्राई करके देखिए, ये आपको बहुत पसंद आएगा। तो देर न करते हुए चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए Poonam Kaur Recipess को और जो नीचे बेल आइकन का बटन है उसे ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल सके।
तो पोहा बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो चीज़ों को सबसे पहले फ्राई करेंगे। एक मैंने आलू को देखिए कितना पतला बारीक काटा है, मेरा हाथ कट गया था तो सब्जियाँ सारी राजवीर ने कट की है, बहुत अच्छे से कट की है। और आधी छोटी कटोरी मूंगफली की ले लेंगे हम। अब यहाँ पे हमने कढ़ाई में थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल ले लिया और जो हमने आधी छोटी कटोरी मूंगफली की ले ली थी, हमें इन्हें भुनना है करीब करीब डेढ़ से दो मिनट, बिल्कुल स्लो फ्लेम पर। जब ये अच्छी तरह से भुन जाएंगे तब हम इन्हें एक बर्तन में निकाल लेंगे। आप देख पा रहे होंगे इनका जो कलर है वो थोड़ा सा ब्राउन और काफ़ी अच्छा ग्लोइंग सा हो गया है। सो अब हम इन सभी को बाहर निकाल लेते हैं और इन्हें निकालने के बाद इसी रिफाइंड ऑयल में जो हमने एक मीडियम साइज़ का आलू ले लिया था और जिसे हमने बिल्कुल बारीक काटा था, अब हम उसे भी फ्राई करेंगे। एक्चुअली आलू से पोहे काफ़ी अच्छे लगते हैं और मेरी गुरलीन को भी आलू अच्छे लगते हैं, तो इसी बहाने वो पोहे भी खा लेती है, तो इसलिए हमने इसमें आलू ऐड किए हैं। अब देखिए इन्हें हम पकाएंगे। आलू में भी स्वाद आना चाहिए क्योंकि हम इसे अलग से पका रहे हैं तो कहीं ये फीके ना रह जाएं, इसलिए इस स्टेज पर थोड़ा सा हम नमक लेंगे, करीब से करीब दो से तीन पिंच नमक लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, और वो अब हम इसमें ऐड कर देंगे। नमक के दो फायदे होंगे, एक तो आलू में नमक का स्वाद आ जाएगा और दूसरा जो हमारे आलू है वो काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी ब्राउन हो जाएंगे। सो जल्दी जल्दी भी हो जाएंगे। अब हम इसे अच्छे से मिला लेते हैं। दो से तीन मिनट लगेंगे, इससे ज़्यादा वक्त नहीं लगने वाला। अब ये पक चुके हैं, ये देखिए मैं चेक कर सकती हूँ ये पककर तैयार हो चुके हैं। सो अब हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। इन पोहों को हम एक ही पॉट में बनाएंगे, इसलिए सबसे पहले मूंगफली और आलू को फ्राई करके बाहर निकाल लेंगे। अब आप देख पा रहे होंगे जो हमारे आलू और मूंगफली हैं, वैसे ये दोनों चीज़ें ऑप्शनल हैं, पर प्लीज़ आप इन्हें कीजिएगा, इससे पोहे का टेस्ट मस्त आता है, बहुत ज़्यादा मस्त आता है। सो आप देख पा रहे हैं ये दोनों अच्छे से क्रिस्पी और ब्राउनिश टाइप होकर तैयार हो चुके हैं। इन्हें अब हम साइड कर लेते हैं।
अब हम बनाएंगे मसाला। मसाला बनाने के लिए हमने यहाँ पर कुछ चीज़ें ले ली हैं। एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे बिल्कुल बारीक काटा गया है, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, बारीक कटी हुई हरी मिर्च। सूखे मसालों में हम यहाँ पर सिर्फ तीन चीज़ें लेंगे, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक। और यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का टमाटर ले लिया है मैंने, जिसे इस तरह से बारीक काटा गया है। एक बड़ा चम्मच सेजवान चटनी का लेंगे, ज़रूर लीजिएगा, बड़ी मस्त लगती है। और दो मीडियम कप मैंने यहाँ पर पोहे के ले लिए हैं, एक ही कप से मेज़र किया और दो कप लिए हैं मीडियम साइज़ के। सो अब हम शुरू करते हैं उसी रिफाइंड ऑयल में जो बच गया था आलू के बाद हमने जो प्याज ले लिया था हम इसे ऐड करेंगे। प्याज का जो कलर है वो हल्का सा ट्रांसपेरेंट और पिंक करना है, बहुत ज़्यादा प्याज को हमें यहाँ पर पकाना नहीं है। सो अब आप देख रहे हैं करीब करीब दो से ढाई मिनट के बाद ये जो प्याज का कलर है वो काफ़ी अच्छा पिंकिश फॉर्म में आ चुका है। ट्रांसपेरेंट हमारे प्याज हमें दिखाई दे रहे हैं। ये देखिए आप भी, ये परफेक्टली सेट हो चुके हैं। सो इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर जो हमने कट कर लिए थे। इसे भी अच्छी तरह से हम मिला लेते हैं। टमाटर ऐड करने के बाद हमने जो बारीक कटी हुई हरी मिर्च ले ली थी वो डाल देंगे इसमें और इसे अच्छे से मिला लेंगे। इन तीन चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद हमें टमाटरों को पकने के लिए छोड़ना होगा, पर उससे पहले हम यहाँ पर कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो आपको याद होगा हमने यहाँ पर तीन सूखे मसाले लिए थे, उन तीनों को हम ऐड कर देंगे। हम इसमें डालेंगे सबसे पहले नमक। नमक जो होगा वो स्वाद के हिसाब से होगा, पर थोड़ा सा आप कम डालिएगा। कम क्यों डालना है मैं आपको आगे बताऊंगी। एक से दो पिंच हम हल्दी के डाल देंगे इसमें और लाल मिर्च पाउडर भी डालेंगे, वो भी थोड़ा सा कम। इन तीन चीज़ों को कम डालने का मीन्स ये है कि हमने यहाँ पर सेजवान चटनी का यूज़ किया है, सो इसलिए सेजवान चटनी जो होती है उसमें ये सारे टेस्ट्स होते हैं अवेलेबल, सो वो सबको मिक्स कर लेगा, इसलिए नमक और लाल मिर्च पाउडर हम थोड़ा-थोड़ा कम ही डालेंगे इस स्टेज पर। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे करीब करीब दो मिनट तक हम छोड़ देंगे कि जो हमारे टमाटर हैं वो अच्छे से मशी मशी हो जाएं। दो मिनट के बाद हम इसे देख रहे हैं, टमाटर जो हैं बहुत अच्छे से मैशी हो चुके हैं। अब गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो कर लेते हैं और जो हमने आलू और मूंगफली ले लिए थे वो हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पर बिल्कुल स्लो रखिए। जब तक हमारे आलू और मूंगफली मसाले के साथ मिक्स हो रहे हैं, आपको एक बहुत ज़रूरी काम करना है। वो क्या करना है, जो हमने पोहे लिए थे इस वक्त देखिए मसाला बनाने के बाद सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यही है, पोहों को मसाला बनाने के बाद हम पानी में भिगोएंगे। पोहों को अच्छे से साफ़ कर लेंगे पहले, उसके बाद करीब करीब मुझे यहाँ पे डेढ़ गिलास पानी की नीड लगी है, तो हमने यहाँ पर पानी डाल दिया जिसमें पोहे अच्छी तरह से डूब जाने चाहिए, भीग जाने चाहिए।
सो हमने यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी डाल दिया और इसे अच्छे से मिला लिया है। एक मिनट एग्जैक्टली एक मिनट लगेगा इसे अच्छी तरह से पानी को अब्सॉर्ब करने में। और सडनली एक मिनट के बाद देर ना करते हुए जल्दी से आप देखेंगे, आप अपने दोनों हाथों के प्रेशर से इस तरह से इसे दबाइए और इसका सारा पानी बाहर निकल जाना चाहिए और जल्दी जल्दी से हम इसे साइड करते जाएंगे। अच्छे से हाथों के प्रेशर से हमें इसे दबाना है। अब ये बहुत अच्छे से सेट हो गए हैं। पोहों को आप ना पहले करके सेट करके रखिए, पहले करके सेट करने से उनमें वो टेस्ट नहीं रहता है, इसलिए यही इम्पोर्टेंट चीज़ है कि मसाला बनाने के बाद आप इसे सेट कीजिए। अब आप देखिए ये सब अलग हो चुके हैं। इन्हें हाथों से इस तरह से थोड़ा सा अलग-अलग कर लीजिए ताकि इनका जो दाना दाना है वो अलग हो जाए। अब जो हमने मिक्सचर बना लिया था उसमें हम ये पोहे ऐड कर देंगे। देखिए इसका दाना दाना अलग हमें दिखाई दे रहा है, बहुत ज़रूरी है ये चीज़, इसे भी ध्यान दीजिएगा, इसके दाने दाने को अलग कीजिएगा, ऐसे ना हो कि आप पूरा पूरा बंच इसमें डाल दें, उससे इसके स्वाद में काफ़ी फ़र्क पड़ जाएगा, इसलिए दाना दाना अलग होना चाहिए। और अब मीडियम फ्लेम पर हम इसे मसाले के साथ प्रॉपरली मिक्स करेंगे। इसे तब तक मिक्स कीजिए जब तक मसाला पोहे में पूरी तरह से रच जाए। अब थोड़ी देर के बाद आप देख पा रहे होंगे ये मसाला पोहे में पूरी तरह से मिक्स हो चुका है, पूरी तरह से रच चुका है। इस स्टेज पर गैस का फ्लेम हम कर देंगे बंद। ध्यान दीजिएगा, गैस का फ्लेम हम कर देंगे बंद, क्योंकि लास्टली हमें बस एक ही चीज़ करनी है, हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया और इसे ढक्कन लगाकर कवर करके पाँच मिनट छोड़ देंगे गैस के फ्लेम बंद करने के बाद। और पाँच मिनट के बाद ये अच्छे से फूल कर तैयार हो जाएंगे और ये सर्व करने के लिए भी रेडी होंगे। तो इससे मैंने इस तरह से सर्व किया है एक प्लेट में, बट लास्ट में आप ये चीज़ ज़रूर कीजिएगा यार, ये बहुत टेस्टी लगती है। प्याज को बिल्कुल बारीक से काट के पोहों के ऊपर डाल दीजिएगा, बिल्कुल बारीक बारीक कटे हुए होने चाहिए प्याज। और यहाँ पे मैंने आलू भुजिया जो आता है वो मुझे ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैंने वही लिया है। आप अपनी चॉइस से कुछ भी ले सकते हैं, जो भी सेव आपको पसंद हो या जो भी तरह की नमकीन आपको पसंद हो, वो आप लास्ट में इसके ऊपर ज़रूर स्प्रेड कीजिएगा। तो ये देखिए, ये पोहे के ऊपर हमने लास्ट में डाल दी और भाई ये तो इतने कमाल लगते हैं, इनका कोई जवाब नहीं है। बस ये रेडी हैं, जल्दी से चम्मच उठाइए, खाइए और मुझे ज़रूर बताइए कि कैसा बना है।
ने मैंने एक थोड़ा सा हटके टाइप से पोहा बनाया है, बट ये बहुत बहुत ही बहुत ज़्यादा टेस्टी है यार। प्लीज़ इसे ट्राई करो और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि मेरी ये रेसिपी सभी तक पहुंच सके। और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये मेरा न्यू टाइप, टाइप का सेजवान पोहा कैसा लगा। सो अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Bye bye.